नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ओटीटी पे रिलीज हुई एक हिंदी फिल्म के बारे में जिसका नाम है kaisa yeh fitoor। ये एक रोमांटिक ड्रामा फिल्म है जहां पे इसको देखने के बाद मेरा जो ओपिनियन बनता है उसको मैं अगर आपको बताऊं तो मेरे लिए मूवी एक Cringe और वाहियात मूवी साबित होती है। इस मूवी में देखने लायक कुछ भी नहीं है, ना ही इसकी स्टोरी लाइन बढ़िया है, ना ही एक्टर के परफॉर्मेंसेस बढ़िया है। ये मूवी देखने के बाद आपका सच में दिमाग खराब हो जाएगा और सच में आप अपने आप को कोसोगे कि मैंने अपना कीमती समय इस फालतू मूवी पे क्यों बर्बाद किया। फिल्म की बेसिक स्टोरी लाइन की बात करें तो तन्वी नाम की एक लड़की है, उसके नेबर में एक अभय नाम का लड़का रहता है जो बहुत ही घमंडी है, पैसे वाला है, अमीर है और हर कोई ना कोई दूसरे दिन उसके यहाँ पे नई लड़की आती ही रहती है और वो उसके साथ रोमांस वगैरह करता रहता है। अब तन्वी को अन-, अंदर ही अंदर अभय पसंद आ जाता है, लेकिन क्या वो अभय के साथ अपनी फीलिंग्स शेयर कर पाती है या नहीं, ये जानने के लिए आपको पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी। दोस्तों, जब भी कभी आपको कोई मूवी पसंद आ जाती है तब आप वहाँ पे श्योर हो जाते हो कि यार मुझे ये मूवी में इसका डायरेक्शन बहुत पसंद आया, इस एक्टर की परफॉर्मेंस मुझे पसंद आई या फिर उसकी स्टोरी लाइन मुझे पसंद आई। आप अंदर से निश्चिंत होके मूवी को समझने लगते हो। लेकिन इस मूवी में ऐसा नहीं है, आप कंफ्यूज हो जाते हो, यार मुझे इस मूवी में ना स्टोरी लाइन समझ में आ रही है, ना ही एक्टर के परफॉर्मेंसेस समझ में आ रहे हैं, ना ही इसके डायरेक्शन समझ में आ रही है, तो मतलब प्रॉब्लम क्या पे चल रही है। दोस्तों सच बता रहा हूँ, ये मूवी इतनी फालतू है, इतनी घटिया है कि कोई मतलब कचर पट्टी वाला इंसान भी होगा ना जिसके अंदर स्टोरी लिखने की क्षमता ना हो, वो भी इससे बढ़िया स्टोरी लाइन लिखेगा। मतलब इसकी स्टोरी लाइन इतनी वाहियात थी, इतनी वाहियात कि ऐसा ना आपने पहले कभी देखा है और ना आगे कभी देखोगे। इतनी फालतू स्टोरी लाइन इस मूवी में दिखाई गई है। कहाँ की स्टोरी लाइन पे कहाँ जोड़ दिया और इसकी एंडिंग कहाँ पे ख़त्म की है, आप सोच तक नहीं सकते। मतलब अगर इसका डायरेक्टर और राइटर आपको सामने मिल जाएगा ना, दो चपाट मारने की इच्छा हो रही है, इतनी फालतू इसकी स्टोरी लाइन है। और इनके एक्टर के जो परफॉर्मेंसेस है, माई ये तो इनसे एक कदम और आगे है। इतनी ओवर एक्टिंग मैंने कोई भी फिल्म में नहीं देखी जितनी ओवर एक्टिंग इस फिल्म में लोग कर रहे थे। मतलब सच बता रहा हूँ, ना ही इस फिल्म के एक्टर को ना एक्टिंग आती है, ना डायलॉग डिलीवरीज आती है और ना ही चेहरे के एक्सप्रेशन आते हैं, कुछ भी नहीं। इतनी Cringe एक्टिंग टिकटॉक वाले भी नहीं करते हैं जितनी इन्होंने इस फिल्म में की है। मतलब दोस्तों ये फिल्म देखने के बाद आप एक बार पक्का समझ लेना कि सिर्फ बाहरी रूप से अच्छे दिखने से कुछ नहीं होता, अंदर से टैलेंट भी होना चाहिए। इस मूवी के जो एक्टर है देखने में अच्छे लगते हैं, जो एक्ट्रेस है बाहर से खूबसूरत है, लेकिन अंदर की उसकी एक्टिंग इतनी Cringe है कि पूरी मूवी को बर्दाश्त कर पाना मुश्किल हो गया था। एक घंटे पैंतीस मिनट की ये मूवी है, लेकिन सच बता रहा हूँ ये आपका इतना दिमाग खाती है ये मूवी कि इसको पाँच मिनट के अंदर ही छोड़ने का मन कर दिया था। अगर आपको ये मूवी देखना है तो अपने दम पर ही देखना, बाकी ऐसी घटिया मूवी को मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा।
ये मूवी आपको शेमारू मी नाम के ओटीटी प्लेटफॉर्म पे देखने को मिल जाएगी और हो सके तो इस मूवी से दूर ही रहना। मैं इस मूवी को दूंगा ज़ीरो आउट ऑफ टेन स्टार्स। आपको ये रिव्यू कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा और अगर रिव्यू अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए फिर मिलते हैं। जय श्री राम।